Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। इमरान खान की सरकार में विदेश मंत्री रहे शाह महमूद कुरैशी को भी 10 साल की सजा सुनाई गई है। ये सजा डिप्लोमेटिक केबल मामले में सुनाई गई है, जिसे साइफर केस के नाम से जाना जाता है। इस मामले में उन दोनों पर देश की गोपनीयता भंग करने का आरोप था, उसमें उनको दोषी माना गया है और 10 साल की सजा सुनाई गई है। इमरान खान 2018 में Pakistan के प्रधानमंत्री बने, लेकिन अप्रैल 2022 में अविश्वास प्रस्ताव के जरिए उनको सत्ता से हटा दिया गया। इमरान खान अपनी जनसभाओं में एक पर्ची दिखाकर ये बताते रहे कि अमेरिका में Pakistan के तत्कालीन राजदूत की तरफ से ये भेजी गई सूचना है और ऐसी सूचना गोपनीय होती है, लेकिन वे केबल की तारीख और नंबर भी बताते रहे। इसके आधार पर इमरान खान आरोप लगाते रहे कि उनकी सरकार को गिराने की साजिश रची गई और ये साजिश उनके राजनीतिक विरोधियों और Pakistan की सेना ने अमेरिका के साथ मिलकर रची है। इस साजिश में उन्होंने तत्कालीन सेना प्रमुख कमर बाजवा को भी शामिल होने का आरोप लगाया। अब इस मामले में सजा मिलने के बाद इमरान खान की कानूनी और राजनीतिक दोनों चुनौतियां काफ़ी बढ़ गई हैं। तोशाखाना भ्रष्टाचार के मामले में उनको पहले ही तीन साल की सजा सुनाई जा चुकी है और इसी आधार पर पाँच साल तक उनके चुनाव लड़ने पर पाबंदी लगाई जा चुकी है। उन्होंने आगामी चुनाव के लिए, जो कि 8 फरवरी को होना है, जितने भी नामांकन पत्र दाखिल किए, उसी अयोग्यता के आधार पर उन सभी नामांकन पत्रों को निरस्त कर दिया गया। हालांकि तोशाखाना मामले में सजा निलंबित है और उनको जमानत भी मिल गई, लेकिन वे जेल से बाहर आते उससे पहले ही उनको साइफर केस में गिरफ्तार कर लिया गया। Pakistan की फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि एफआईए के चार्ज के मुताबिक इमरान खान ने वो केबल कभी लौटाया नहीं और वो केबल पीएमओ से गायब है। ये कहाँ है, इस बारे में इमरान खान से पूछताछ हुई। उन्होंने दलील दी कि वे उसे पीएमओ में ही छोड़कर आए थे। इमरान खान का एक वीडियो, एक ऑडियो भी वायरल हुआ जिसमें वे अपने सेक्रेटरी और कैबिनेट मंत्रियों के साथ ये चर्चा कर रहे थे कि साइफर मामले को कैसे राजनीतिक तौर पर भुनाया जाए। ये भी उनके खिलाफ गया। इस मामले में 10 साल की सजा मिलने के बाद इमरान खान के पास अपील का मौका है, लेकिन उसके लिए फैसले की कॉपी चाहिए। जानकार बताते हैं कि ये कॉपी मिलने में ही 8 फरवरी से अधिक का समय लग सकता है और ऐसी सूरत में उनको, उनके ज़मानत पर बाहर आने की कोई संभावना नज़र नहीं है, न, नज़र नहीं आती। जाहिर है कि बाहर निकलकर वे चुनाव प्रचार नहीं कर पाएंगे और इसका राजनीतिक नुकसान जो है वो पीटीआई को होगा। पीटीआई का चुनाव चिन्ह जो बैट है, Pakistan चुनाव आयोग वो पहले ही छीन चुका है। इस आधार पर कि पीटीआई ने अपने, अपनी पार्टी के जो आंतरिक चुनाव है वो समय पर और सही ढंग से नहीं कराए। इमरान खान और उनकी पार्टी ये आरोप लगाती रही है कि ये सारे मामले उनको और उनकी पार्टी को चुनाव से दूर रखने की साजिश है। अब 8 फरवरी को जिस तरह से चुनाव है उसके पहले ये फैसला आया है। अल कादिर एक मामला है, उसमें भी एक दो दिनों में फैसला आने की संभावना है। तो कुल मिलाकर इमरान खान के लिए इस चुनाव के पहले चुनौती और ज़्यादा बढ़ गई है।